Hello everyone, welcome to you all in EnglishBaba YouTube channel run by Mister Anmol sir. आज आप लोगों के लिए लेकर के मैं आया हूँ Cbse class 9 beehive से chapter 3 the little girl. ये आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। पढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप पहली बार इंग्लिश बाबा के चैनल में आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि कोई भी मैं वीडियोस अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। तो चलिए इस स्टोरी को शुरू करते हैं, the little girl. जैसे कि टाइटल से आपको पता चल रहा है कि एक लड़की के बारे में इस कहानी में हम लोग को पढ़ना है। तो पढ़ने से पहले कुछ आपको मैं मोरल देना चाहूँगा कि आगे बढ़ने से पहले मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि इस स्टोरी में एक बच्ची रहती है जिसको अपने पापा से बहुत ज़्यादा डर लगता है और एक्चुअली उसके पापा उससे बहुत प्यार करते हैं, लेकिन उनका जो स्वभाव जो रहता है, बिहेवियर जो रहता है, वो बहुत ही डरावना सा रहता है उस बच्ची के लिए। जैसे कि आपने देखा होगा कि अपने परिवार में, हमारे परिवार में, आपके परिवार में, हम सभी के परिवार में आपने अक्सर देखा होगा कि अगर आपके पापा सॉफ्ट हैं, सॉफ्ट होते हैं तो मम्मी बहुत हार्ड होती हैं, और मम्मी जब सॉफ्ट होती हैं तो पापा बहुत हार्ड होते हैं। तो कुछ ऐसा ही केस इस कहानी में होने वाला है। एक जैसे कि कुछ मैं आपको, जैसे कि आपको मैं बता रहा हूँ, तो इस कहानी में ऐसे ही कुछ होने वाला है एक बच्ची के साथ कि किस तरह से उस लड़की को बाद में पता चलता है कि उसके, उसके वही पापा जिससे वो बहुत ज़्यादा डरती थी और वहीं उसके पापा बहुत ज़्यादा उससे प्यार भी करते हैं। So guys, let's read a fascinating story about a daughter and her father. शुरू करते हैं यहाँ से। To the little girl he was a figure to be feared and avoided. छोटी सी लड़की रहती है, वो अपनी आकृति यानी पापा की जो बिहेवियर, जो उनके पिताजी की बिहेवियर जो रहती है, उससे वो बहुत डरती है और उनको दूर रखती है और बहुत ज़्यादा अवॉइड करती है। Every morning before going to work he came into her room and gave her a casual kiss. प्रत्येक दिन पिताजी अपने कार्य पर जाने से पहले उस बच्ची के कमरे में जाते हैं और उसे एक छोटा सा किस दे देते हैं। To which she responded with goodbye father. और जिसके प्रत्युत्तर में वो लड़की अपने पिताजी को क्या बोलती है, अलविदा पिताजी कहती है, जिससे वो उसके पापा जी क्या करते हैं, खुश होकर चले जाते हैं। And oh there was a glad sense of relief when she heard, heard the noise of the carriage growing fainter and fainter down the long red long road. और जब उसे यह सुनकर प्रसन्न होती है कि नीचे लंबी सड़क पर गाड़ी की जो आवाज़, जो गाड़ी जो लगी रहती है, उसमें पिताजी वहाँ से होके अपने ऑफिस चले जाते हैं, तो लड़की बहुत ज़्यादा खुश हो जाती है कि चलो अब तो कोई घटना घटने वाली नहीं है, अब चलो एक बहुत बड़ी, अ, मतलब अब तो टली, अब तो यहाँ पे मुसीबत टली। यानी कि उसके पिताजी से उसको बहुत ज़्यादा डर लगता था और उसके पिताजी जब भी ऑफिस जाते थे तो उसको एक कैजुअल किस देते थे, एक चुम्मा देते थे, यानी कि किस करते थे उसको और दे के वो चले जाते थे वापस। और उसके वापस जाने से पहले उस बच्ची को जब वो किस करते थे तो बच्ची बोलती थी गुड बाय फादर। तो वो वहाँ से वो चले जाते थे और जब भी वो बाहर जाते थे तो बच्ची इंतज़ार करती थी कि कब मेरे पिताजी जाएंगे, कब जाएंगे। और वो जब गाड़ी से जाते हैं तो उसकी आवाज़ जो, जो बच्ची को सुनाई देती है उसे बहुत खुश हो जाती है और खेलने लगती है, खुश हो जाती है। अब कहती है चलो एक बला तो टला। In the evening when he came home she stood near the staircase and heard his loud voice in the hall. शाम को जब वो घर आते हैं उसके पिताजी, वो सीढ़ियों के नीचे खड़ी हो जाती है और हॉल तक उसकी आवाज़ जो होती है वो उसकी पापा जी की जो आवाज़ जो होती है वो सुनाई देती है। Bring my tea into drink into drawing room, मेरी चाय ड्राइंग रूम में लेकर के आओ। Hasn't out hasn't the paper come out came out came it, यहाँ तक कि मेरा पेपर भी लेते आना। मदर, माँ, go and see if my papers out there and bring me my slippers. और उसके पिताजी बोलते हैं कि जा माँ, जाकर देखो मेरा समाचार पत्र न्यूज़पेपर मेरा कहाँ है और मुझे स्लीपर ला के दो। अब यहाँ पे केजिया एक वर्ड आया, केजिया उस बच्ची का नाम रहता है, उस लिटिल गर्ल का नाम क्या रहता है, केजिया। अब केजिया की माँ उसको क्या, क्या बोलती है, Kezia mother would call to her, यानी कि केजिया माँ उसे केजिया कह के पुकारती थी। Kezia mother would call to her, if you are a good girl you can come, you can come down and take off father's boots. Kezia उसकी माँ कह के उसको बुलाती है और कहती है कि जी अगर तुम एक अच्छी लड़की हो तो नीचे आ जाओ और अपने पिताजी के जूते नीचे जाओ और अपने पिताजी के पिताजी के जो जूते जो हैं वो लेकर के आओ। Slowly the girl would slip down the stairs, more slowly still across the hall and push open the drawing room door. लड़की धीरे धीरे सीढ़ियों से नीचे उतरती है और ड्राइंग रूम में चली जाती है, दरवाज़ा खोलती है। तो जब भी जैसे ही वो दरवाज़ा खोलती है, by that time he had a spectacles on and looked at her over them in a way that was terrifying to the little girl. और उस जैसे ही वो दरवाज़ा को खोलती है तो उस समय उसके पिताजी चश्मा पहन रहे होते हैं और जब वो चश्मा पहन लेते हैं तो उसको एक उस और उसके तरफ, उस बच्ची के तरफ यानी कि केजिया के तरफ वो निहारते लगते हैं, यानी कि देखने लगते हैं भयानक रूप से। और केजिया पूरी तरह से क्या हो जाती है, डर जाती है। वेल केजिया, अब उसके पिताजी बोलते हैं कि बहुत अच्छा केजिया, वेल केजिया बहुत अच्छा Kezia, hurry up and pull off this boots and well Kezia बहुत अच्छा Kezia, hurry up and pull off this boots and take them outside, have you seen a good new girl today. यानी कि अब वो क्या बोलते हैं कि अब वो क्या बोलते हैं कि उसके मतलब उसको उसके पापा उसको क्या बोलते हैं कि कीजिए अब तुम एक अच्छी लड़की हो गई, बहुत अच्छी कीजिए अब तुम एक अच्छी लड़की हो, हो गई हो, अब तुम आ, इस जूते को तुम रूम के आउटसाइड तुम रख दो, जल्दी से रख दो। And have you been a good girl today, और आज तुम एक अच्छी लड़की के रूप में तुम दिखाई दे रही हो। I don't don't know father. अब वो क्या कहती है, हकलाते हुए क्या कहती है कि मैं नहीं जानती हूँ पिताजी। और वो क्या नहीं जानती है? पिताजी बोलते you don't know, तुम नहीं जानती हो। If you if you stutter like that mother will have to take you to the doctor. अगर तुम अगर तुम ऐसे ही हकलाकर तुम बोलोगी तो माँ तुम्हें डॉक्टर के पास लेकर के जाएगी। She never stuttered with other people. She यहाँ पे वर्ड किया गया है के जी के जी के लिए, वो little Girl के लिए। अब वो क्या कहती है कि she never stuttered with other people, had quite given it up, but only with father because then she was trying too hard to say the words properly. यानी कि वो दूसरों के सामने हकलाकर नहीं बोलती है, केजिया दूसरों के सामने हकलाकर नहीं बोलती है, और उसने हक हक हकलाने की जो जो प्रक्रिया जो था, जो उसके जो था उसके वर्क जो हकलाने का, वो पूरी तरह से छोड़ दिया था, वो छूट चुका था। लेकिन पिताजी के सामने जब भी वो जाती है तब वो हकलाने लगती है, हकलाने लगती है, क्योंकि उसे उस समय उचित शब्द बोलने के लिए कठोर परिश्रम करना पड़ता है और वो पिताजी से इतनी ज़्यादा डर जाती है कि वो हकला कर ही वो बोलती है और बोलने के लिए उसके पास शब्द नहीं रहते हैं। व्हाट्स द मैटर, क्या बात है? What are you looking so wretched about mother. माँ ने उसकी उसकी माँ ने केजिया से बोला कि क्या बात है केजिया, तुम इतनी उदास क्यों दिख रही हो? I wish you taught his taught this child not to appear on the brink of suicide. Here Kezia. अब केजिया के पिताजी क्या कहते हैं उसकी माँ को कि मैं चाहता हूँ कि तुम इसे सिखाओ कि ये एक लड़की की आत्महत्या के निकट न जाए, डर से बहुत ज़्यादा ये काँप रही होती है। Here Kezia, carry my tea cup back to the table carefully carefully. यानी कि अब केजिया के पिताजी केजिया के माँ से बोल रहे हैं कि मैं चाहता हूँ कि तुम इसे सिखाओ कि ये लड़की आत्महत्या ना कर ले, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा आवश्यकता से अधिक ज़्यादा ये डरती है। केजिया मेरे चाय के प्याले को फिर से सावधानीपूर्वक मेज पर ले चलो। कौन बोला? केजिया के पिताजी केजिया से बोले कि ठीक है, अब तुम मेरे चाय को, चाय के प्याले को फिर से सावधानीपूर्वक धीरे धीरे मेरे मेज पर ले जाके रख दो। He has so big his hands and his neck, especially his mouth when he yawned, thinking about him alone was like thinking about a giant. वो इतना बड़े थे, यानी कि केजीएफ कह रहे हैं कि वो इतना बड़े थे, उनके हाथ और उनके गर्दन इतने ज़्यादा बड़े थे कि विशेष तौर पर उनका मुंह, वो मुंह पर जब वो जमाई लेते हैं तो उस उसके बारे में केवल विचार करना एक राक्षस यानी कि दानव के बारे में सोचना था। जेंट मतलब क्या होता है, दानव के बारे में सोचना था। केजी ऐसे सोच रही है। On Sunday afternoon grandfather sorry grandmother sent her down to the drawing room to have a nice talk with father and mother. अब रविवार को क्या होता है कि दो रविवार के दोपहर के दिन दादी माँ ने केजिया को बुलाया अपने पास और उसे बोला कि केजिया तुम ड्राइंग रूम में ड्राइंग ड्राइंग रूम में अपने माता पिता के पास जाओ और मधुर बात करने के लिए, यानी कि उन उसकी दादी माँ केजिया को बुलाई अपने पास और बोली कि केजिया जाओ अपने मम्मी पिता अपने मम्मी पापा के पास जो ड्राइंग रूम में है और उनके जाके मधुर से बात करो, प्यार से बात करो। But the little girl always found mother reading and father Stretched out on the sofa, his handkerchief on his face, his feet on one of the best cushions, sleeping soundly and snoring. अब लेकिन छोटी लड़की सदा सदा माँ को पढ़ते हुए और पिताजी को सोफे पर लेटे हुए रुमाल मुंह पर रखते हुए पाती है। यानी कि जब वो लड़की जाती है ड्राइंग रूम में अपने मम्मी पापा से मधुर आवाज़ में बात करने के लिए, तो वो क्या पाती है कि पिताजी जो हैं वो सोफे पर लेटे हुए हैं और अपने मुंह पे एक रुमाल रखे हुए हैं और माँ क्या कर रही है, बुक को पढ़ रही होती है। उसके पैर बहुत बढ़िया कुशन पर रख रखे होते हैं और गहरी निंद्रा खर्राटे हुए मारती मारते रहते हैं। यानी कि उसके पिताजी सोफे के लास्ट वाले तकिए पे, पिलो पे क्या करते हैं, पैर रखते हैं और खर्राटे मारते हैं, यानी कि सो साउंडली यानी स्लीपिंग सोए रहते हैं, साउंडली इन स्नोरिंग यानी कि खर्राटे मारते हैं, उनकी आवाज़ें को बहुत ही डरावना जैसा आवाज़ें सुनाई देता है। आप इस डायग्राम में देख सकते हैं। She sat on a stool, gravely watched him until he woke up and stretched and asked the time, then looked at her. वो घर वो घबराहट यानी घबरा कर स्टूल पर बैठ जाती है कि केजिया, और वो तब तक उसे देखती रहती है, यानी कि उन लोगों को देखते रहती है अपने पेरेंट्स को, जब तक वो उठ नहीं सके। और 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 उसने शरीर फैलाकर पूछा और किस उसकी ओर देखा, यानी कि जब वो घबरा जाती है केजिया तो स्टूल पर बैठ जाती है और और वो अपने पिताजी को निहारती रहती है, देखती रहती है और एक दानव के बारे में सोचती रहती है कि कैसे मेरे पिताजी बहुत वो खड़ूस हैं, बहुत उनकी बिहेवियर अच्छी नहीं है, वो बहुत टाइट है, मैं उनसे बहुत डर जाती हूँ। तो ऐसे करते तो एक बार क्या होता है कि पिताजी तुरंत सोफे से उठ जाते हैं और वेकअप हो जाते हैं, जग जाते हैं, नींद से उठ जाते हैं और केजिया की तरफ देखने लगते हैं। She sat on उसके बाद क्या होता है, डोंट स्टेट सो केजिया, अब केजिया मत घूरो, यानी कि अब क्या बोलते हैं उसके पिताजी बोलते हैं केजिया को, केजिया मत घूरो, you look like a little brown owl, तुम छोटे भूरे उल्लू जैसी लगती हो। One day when she was kept indoors with a cold, her grandmother told her that father's birthday was next week and suggest, suggested she should make him a pin cushion for a gift out of a beautiful piece of yellow silk. एक दिन जब ठंड के कारण उसे कमरे में रखा गया केजिया को, तो केजिया को ठंड के कारण उसकी दादी माँ के पास रखा गया, तो उसकी दादी माँ ने उसे बताया, केजिया को बताया कि केजिया तुम्हारे केजिया को बताया कि उसके पिताजी का जन्मदिन अगले सप्ताह है और उसे परामर्श यानी कि सलाह दिया, यानी कि उसकी दादी माँ केजिया को सलाह दी कि वो गिफ्ट के यानी कि सरप्राइज के रूप में सिल्क का पिन कुशन बनाकर तुम अपने पिताजी को भेंट दे सकती हो, गिफ्ट दे सकती हो। Laboriously laboriously with double cotton the little girl stitched three sides. उस छोटी लड़की ने परिश्रम करते हुए दूसरे सूत में दूसरे सूत में दूसरे सूत में तीन तरफ की सिलाई को सिलाई की, यानी कि दो उस जो छोटी लड़की ने परिश्रम करके दूसरे सूत में तीन तरह की सिलाई की। But what to fill it with, लेकिन इसको भरा कैसे जाए। That was the question, यही उसकी प्रश्न थी। The grandmother grandmother was out in the garden and she wandered into mother's bedroom to look for scraps. दादी माँ बाहर बगीचे में थी और वो माँ के कमरे में गुदड़ देखने देख रही थी, यानी कि वो जो little Girl जो रहती है वो उस वो केजिया जो रहती है वो अपनी माँ के कमरे में जाती है जहाँ पे उसकी मम्मी पापा दोनों सोते हैं बेड पे, वहाँ पे जाती है और वो कमरे में गुदड़ देख रही थी, यानी कि इधर उधर देख रही थी और वो कागज़ ढूंढ रही थी। On the bed table she discovered a great many sheets of fine paper. सोने वाले कमरे की मेज पर उसने अच्छे कागज़ पड़े पाए, कागज़ रखा हुआ था, उसने वो पड़े और वो उठा लिया। कौन? केजिया उठा ली। Gathered them up. On the table she discovered a great many sheets of fine paper, gathered them up, tore them into tiny pieces, tiny pieces and stuffed her case, then sewed up the fourth side. इन्हें इकट्ठा कर लिया, यानी कि मेजिया क्या, केजिया क्या करती है, वो, वो, वो केजिया बहुत ही परिश्रम के बाद वो दो सूते से तीन तरफ से सिलाई कर लेती है और फिर सोचती है कि इसको भरे क्या, इसमें क्या भरे। तो यही उसका प्रश्न, प्रश्न था। प्रश्न का उत्तर पाने के लिए अपनी दादी माँ को ढूंढ रही थी, लेकिन दादी माँ कहाँ थी, गार्डन में थी। और वो क्या करती है कि चुपचाप अपने पेरेंट्स के कमरे में चली जाती है और वहाँ पे सोने वाले कमरे, कमरे की मेज़ पर उसने एक कागज़ पड़े पाए और उन्हें इकट्ठा कर लिया और फाड़ कर क्या की कि उन्हें छोटे-छोटे टुकड़े बना लिए और उन कुशन को कु-, कु-, कुशन में जाकर भर डाला और तब चौथी तरह की सिलाई उसने कर दी, क्योंकि उसको गिफ्ट देना था अपने पिताजी को। That night there was a hue and cry in the house. उस रात, उस, उस रात में घर में बहुत ज़्यादा शोर मच गया था। Father's great speech for the port authority had been lost. पिताजी के पोर्ट अधि प्राधिकरण के बड़े भा-, बड़े फा-, भाषण देने वाले, स्पीच देने वाले जो महत्वपूर्ण कागज़ जो था, जो पिताजी लिखे हुए थे, वो खो गए थे। रूम्स वर सर्च्ड, यानी कमरे में देखा गया तो कमरे में वो नहीं मिला, कमरे में नहीं मिला। Servants question, finally mother came into Kezia's room. नौकरों ने प्रश्न किए कि अब नहीं मिल रही है, तो अंत में केजिया की माँ क्या करती है कि केजिया के कमरे में जाती है और कहती है केजिया से, Kezia, I, I suppose you didn't see some papers on a table in our room. Kezia, मेरे विचार से हमारे कमरे में तुमने मेज पर रखे हुए कागज़ को तुमने देखा है। केजिया कहती है, ओह यस, हाँ उसने कहा। She said, Kezia कहती है कि हाँ मैंने देखा है।
O tore them up for my surprise. मैंने उसे चकित, यानी कि मैंने उसे चकित कराने के लिए, मैंने सरप्राइज देने के लिए, उपकार के लिए मैंने उसको फाड़ दिया, उस पेपर को फाड़ दिया। तब केजे की माँ कहती है, व्हाट, क्या? माँ चिल्लाई, स्क्रीम्ड मदर, उसकी माँ चिल्लाई, क्या तुमने फाड़ दिए? Come straight down to the dining room this instant. क्या तुमने उ-, उस पेपर्स को फाड़ दिए? इ-, इसी क्षण तुरंत तुम सीधे ड्राइंग रूम में नीचे की तरफ तुम आ जाओ, नीचे की तरफ तुम आ जाओ। And she was dragged down to to where father was pacing to and fro, hands behind his back. वो घसीट कर उस स्थान पर लाई गई, यानी कि वहाँ से वो सीढ़ी से नीचे की तरफ डाइनिंग रूम में घसीट कर उसकी माँ उसको लेकर के गई। और जहाँ पि-, पि-, पिताजी इ-, इधर उधर क्या कर रहे थे, वॉकिंग कर रहे थे, पीठ, पीठ के पीछे, यानी कि पीठ के पीछे वो अपने बैकबोन पे हाथ रखकर घूम रहे थे। वेल ही सेड शार्पली, यानी उसने रूखेपन से कहा, अच्छा। मदर कहती है, यानी कि मदर एक्सप्लेन, यानी उसकी माँ ने ब्यौरा दिया कि अच्छा तुमने उस पेपर को फाड़ दिया सरप्राइज देने के लिए, तुमने पूछा, बिना पूछे हुए तुम इधर उधर के कामों, कामों को तुम हाथ में डल लगाती हो, इधर उधर करती हो बिना पूछे हुए। वो उसकी माँ क्या करती है, एक्सप्लेन करती है, यानी कि विवरण देती है, ब्यौ-, ब्यौरा करती है। He stop and stare at the child, वो रुके और लड़की की ओर घूरा, यानी कि उसके पिताजी जो टहल रहे थे वो रुक गए ए-, एक तरफ और लड़की की तरफ देखने लगे। Did you do that, क्या तुमने ये सब किया है? उसके पा-, पा-, पापा जी बोले न न न न, she whispered, यानी कि शी यहाँ पे वर्ड यूज किया गया है किसके लिए, केजिया के लिए, little Girl के लिए। Little Girl कर रही है न न न नहीं नहीं, मतलब वो हकला के विस्पर्ड करके, विकल्प विस्पर्ड का मतलब होता है भुनभुनाना, भुनभुनाते उसने बोला, उसने बोली नहीं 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 नहीं। Mother go up to her room, mother go up to her room and fetch down the damned damned thing, see that the child put to bed this instant. माँ बोली कि इसके कमरे में जाओ और वो सभी, और पिताजी बोल रहे हैं, यानी केजे के पिताजी बोल रहे हैं उसकी माँ से, केजे की माँ से कि इसके, इसके कमरे में जाओ और सभी फालतू के वस्तुओं को लेकर, लेकर के आओ, इसी, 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 इसी फालतू, फालतुओं को, फालतू कपड़े को लेकर, वस्तुओं को लेकर के आओ और इसी क्षण इसे बिस्तर पर लिटा दो, देखना मैं इसको, इसको मार मार के इसको अधमरा कर देता हूँ, इसको भी ठीक कर देता हूँ कि बिना पूछे हुए ये सब इधर उधर करने लगती है। Crying too, crying too much to explain, बताने के लिए समय अधिक चिल्लाते हुए she lay in the shadowed room watching the evening light make a sad little pattern of pattern on the floor, यानी कि बताने के समय अधिक चिल्लाते हुए वो छायादार कमरे में लेट गई और वो शाम के प्रकाश को दुख भरे छोटे-छोटे चित्र फर्श पर बनाते हुए देखने लगी, जो केजिया पिताजी के लिए गिफ्ट के लिए बना रही थी। Then father came into the room with a ruler ruler in his hands. अब क्या कहते हैं कि तब पिता छड़ी लेकर के उनके कमरे में आते हैं। रूलर मतलब क्या होता है? स्टिक, यानी कि पिताजी उसके रूम में छड़ी लेकर के आते हैं। अब इसको मार के तो उसको ठीक कर देना है। I am going to beat you for this he said. उस, उन्होंने कहा, उसके पिताजी बोले कि मैं तुम्हें इसके लिए दंड देने आया हूँ, तुम्हें, तुमको पीटने जा रहा हूँ। ओह no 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 she screamed hiding under the bed clothes. और वो जो छोटी सी बच्ची जो रहती है केजिया, वो क्या कहती है कि नहीं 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 नहीं, चिल्लाहट के साथ उसने सोने वाले, सोने के कमरे जो होती है, जिस बेड पर लोग सोते हैं, उस कमरे के, आ, कमरे के, कमरे के जो कपड़ों जो होते हैं, बेड जो होते हैं, बेडशीट जो होते हैं, उसको अपने आप को छिपा लिया और, और उसे, और उसने उसे बाहर निकाल लिया। मतलब केजिया अपने बेड के बिस्तर से अंदर भाग छुपने की कोशिश कर रही थी और बोल रही थी कि नहीं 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 नहीं, मत मारो मत मारो। और उसके पिताजी उसको बाहर निकाले अब बोले, ही पुल्ड देम असाइड, और, और उसके पिताजी उसको बाहर निकालते हैं और बोलते हैं सिट अप ही ऑर्डर्ड। उन्होंने आज्ञा दी कि सीधे बैठ जाओ। And hold out your hands, और अपने हाथ बाहर निकालो। You must be taught once and for all not to touch what does not belong to you. आज तुम्हें, तुम्हें आज हमेशा के लिए सिखाया, सिखाई दूंगा तुमको मार के, मार के कि उन वस्तुओं को तुम मत छुओ जो तुम्हारे मतलब के नहीं है। But it was for your birthday, लेकिन ये तुम्हारे जन्मदिन के लिए था। कौन बोल रहा है? केजे कह रही है कि नहीं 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 मत मारिए, ये तो आपके जन्मदिन के लिए था, गिफ्ट के लिए मैं तैयार कर रही थी। Down came the ruler on her little pink palms. अब छड़ी उसके गुलाबी जो हथेलियों, जो नाजुक जो बच्ची, छोटी सी बच्ची थी, उसकी गुलाबी जो छड़ी, गुलाबी जो हाथ जो रहती है, हथेली जो रहती है, उस पर एक छड़ी, एक छड़ी मारा, मारे उसके पिताजी। आवर्स लेटर, घंटों बाद, कई घंटों बाद, when grandmother was, when grandmother had wrapped her in a shawl and rocked in, rocked her in the rocking chair, the child clung to her soft body. अब क्या कहते हैं कि जब दादी माँ ने उसे शाल में लपेट लिया और उसे आराम कुर्सी पर बिठाया, तब बच्ची उसके नर्म शरीर से लिपट गई। दादी माँ को पूरी तरह से सॉफ्ट बॉडी को क्या कर ली, वो पकड़ ली। बहुत डर, डर गई थी और उसको पिताजी उसको मार दिए थे। What did God make, make father for, she sobbed, यानी कि वो बच्ची सिक्स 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 सॉफ्ट का मतलब होता है सिसकियाँ, यानी कि जिसको मार दिया जाता था वो सिसकियाँ लेता है। तो बच्ची को पीट दिया गया था, वो बहुत रो रही थी, सिसकियाँ पे सिसकियाँ ले रही थी। तो सिसकियाँ लेकर के वो बोली कि, कि भगवान ने पिता क्यों बनाया है, क्यों बनाया है। Here's a clean hanky darling, blow your nose. अब क्या कहते हैं कि प्रिय, ये साफ रुमाल है, अपना नाक साफ कर लो और जाके अपने कमरे में सो जाओ। Go to sleep pet, you will forget all about it in the morning. I try to explain to father but he was too upset to listen tonight. अब उसकी माँ जो कहती है कि प्रिय, ये, ये साफ रुमाल लो और अपना नाक साफ, अब, अब अपना नाक साफ कर लो और जाके कमरे में सो जाओ। सुबह जो हुआ उसे तुम भूल जाओ। मैंने पिताजी को समझाने का प्रयास किया है, लेकिन वह इतने दुखी थे कि उन्होंने रात्रि में कुछ भी नहीं सुना और तुमको पीट पड़े। But the child never forget, लेकिन बच्ची इस चीज़ को कभी नहीं भूली। Next time she saw him she quickly put both hands behind her back and red colour flew into her cheeks. अग, अगली बार क्या होता है कि उसने देखा कि जल्दी से दोनों हाथ पीठ के पीछे रखे और उसके गालों पर गुलाबी रंग का छा गया था, पूरे आंखें पे उनकी पूरे जो डर गई थी वो बच्ची। फिर सुबह हुआ जो अपने पिताजी को देख के। The McDonalds the McDonalds lived next door. अगले घर में जो, अगले घर के जो बाउंड्री जो बाउंड्री जो था उस बाउंड्री के उस पार मैक, मैक, मैकडोनल्ड के परिवार रहते थे। They had five children और उनके कितने बच्चे थे? मैकडोनल्ड्स के पांच बच्चे थे। Looking through through a gap in the fence the little girl saw them playing tag in the evening. तारों, तार जो होती है, मैंने गैप जो होती है, तारों के जंग, जंग, जंगले के बीच में से बच्ची ने उन्हें रस्सी का खेल खेलते हुए आपस में देखा था। शाम को उसने देखा हुआ था। The father with the baby Mau on his shoulders, two little girls hanging on to his coat pockets ran round and round the flower beds shaking with laughter laughter. यानी कि पिता के कंधों पर, पिताजी के कंधों पर, यानी कि मैकडोनल्ड्स उस परिवार में रहते थे और उस परिवार में कितने बच्चे थे उनके? पांच बच्चे थे। और तारों के जंगलों के बीच में से बच्ची उन्हें रस्सी का खेल खेलते हुए देखती थी। पिताजी के कंधों पर माऊ बच्ची थी, यानी कि उनके कंधे पर चढ़ के खेलती थी। छोटी और दो दो जो छोटी लड़कियां जो थी उनके कोट के जेबों से लटक रही थी और उसके लटक रही थी और दोनों क्या कर रहे थे, एक दूसरे से खेल रहे थे। Two little girls hanging on his coat pockets ran around ran round and round the flower bed shaking with laughter. Once she saw the boys turn the hose on him and he tried to catch them laughing all the time. उसके गिर्द और फुलहाड़ियों के इर्द गिर्द चक्कर काट रही थी और हंस रही थी। कौन? उसकी बच्चे, मैक मैकडोनल्ड्स के बच्चे। एक एक बार तो उसने लड़कों को लड़कों को पापा की ओर नली द्वारा पानी डालते हुए देखा, लेकिन लेकिन उन्हें सारा समय हंसते हुए वो लड़की उनको पाती है और वो सोचती है काश मेरे पिताजी भी ऐसे हमारे साथ खेलते हैं। Then it was she decided there were different sorts of fathers. तब उसने निष्कर्ष निकाला कि पिता पिता भी अलग अलग प्रकार के होते हैं। एक मेरे पिता हैं और एक इन लोगों के पिता हैं, दोनों में बहुत ही डिफरेंट है। सडनली तुरंत क्या होता है, अचानक क्या होता है कि one day mother became ill, यानी कि मदर यहाँ पे यूज किया गया है कि माँ बीमार हो गई और वो दादी माँ अस्पताल गए। यानी कि suddenly one day mother became ill and she and grandmother went to hospital. तब क्या एक दिन अचानक क्या होता है कि केजिया के माँ जो रहती है वो बीमार हो जाती है और वह यानी कि उसके पिताजी, केजिया की माँ बीमार हो जाती है और केजिया के पिताजी और उसके दादी माँ अस्पताल दोनों जाते हैं केजिया की माँ को लेके। The little girl was left alone in the house with Alice the cook.
छोटी लड़की एलिस जो थी, छोटी लड़की एलिस जो रहती है, रसोई बनाने वाली जो लड़की रहती है, उसके साथ रही कौन? केजी उसके साथ रही। दिन के समय सब कुछ ठीक था। That was all right in the day time. दिन के समय में सब कुछ ठीक था। आप देख सकते हैं इस डायग्राम को कि उसके मैकडोनल्ड्स के पांच बच्चे रहते हैं, एक उसके कंधे पे खेलते हैं, दूसरे पॉकेट को पकड़ते हैं, खेलते हैं कूदते हैं। और ये जो गैप जो रहता है, तारों के गैप में से वो बच्ची देखती है और सोचती है कि काश हम लोग के साथ भी ऐसा होता। अब क्या होता है कि अब क्या होता है अब क्या होता है कि that was all right in the day time. और डे टाइम में क्या था, दिन के समय में सब कुछ ठीक रहता है। But while Alice was putting her to bed she grew suddenly afraid. दिन के समय में सब कुछ ठीक रहता है, लेकिन जब एलिस उसे सुला रही होती है, किसको, केजिया को, तो वो अचानक से डर जाती है। कौन? केजिया अचानक से डर जाती है। What I will do if I have a nightmare, मुझे यदि मुझे सपना आए तो मैं क्या करूँगी। नाइटमेयर का मतलब होता है स्वप्न, सपना देखना। सी आस्क्ड, उसने कहा, केजिया ने कहा कि या अगर मुझे सपना आ, आ जाए तो मैं क्या करूँगी। I often have nightmares and then granny takes me into her bed. I cannot stay in the dark, it all gets whispery. मुझे प्राय स्वप्न आने लगते हैं, मुझे जल्द ही क्या क्या हो, जब भी मैं सोने के लिए जाती हूँ तो मुझे तुरंत ही सपने आ जाते हैं। और तब दादी माँ को बिस्तर पर ले जाती है। एलाइस क्या क्या करती है कि दादी माँ को अपने बिस्तर में ले जाती है और अंधेरे में वो नहीं रह सकती। I cannot stay in the dark, मैं अंधेरे में नहीं रह सकती, न, न, नहीं रह सकती। It all gets whispery, इसे कानाफूसी होने, इस बात पे कानाफूसी हो, होने लगती है। You just go to sleep child said Alice. Alice कहती है, जो कुक रहती है उस घर में खाना बनाने वाली जो रहती है, उसने कहती है कि तुम केवल सो जाओ बच्ची। पुलिंग ऑफ हर सॉक्स, उसने मोजे उतारते हुए, उसने मोजे उतारते हुए कहा, and don't you scream and wake your poor pa, और देखो चिल्लाकर बेचारे पापा को मत जगाना, और, और अपने पापा को तुम मत जगाना। इस बात पे वो कानाफूसी करने लगते हैं। But the same old nightmare came, the butcher with a knife and a rope, who came nearer and nearer, smiling that dreadful smile while she could not move, could only stand still, crying out, Grandma, Grandma. She woke shivering to see father beside her bed, a candle in his hand. What's the matter, he said. अब क्या होता है कि लेकिन फिर वो, वो सपना वो देखती है और एक क्या रहता है, बच्चर रहता है, यानी कसाई रहता है, वो, वो अपने पास चाकू और रस्सी रखी हुई होती है। वो, वो कसाई अपने पास चाकू और रस्सी रखता है जो जल्दी से जल्दी भयानक हंसी के साथ आ जाता है, जबकि वो चल नहीं सकती थी, यानी कि सपने में ये सब चीज़ों को देख रही है कौन, केजिया, और वो चल नहीं सकती है, केवल खड़ी हो सकती है। और जब वो ऐसी सपने को देखी तो उसने चिल्लाते हुए कहा कि दादी माँ, दादी माँ, अपने बिस्तर के पास दादी माँ, दादी माँ जब वो चिल्लाती है तो दादी माँ उठ जाती है, और जब उठती है तो जब वो देखती है कि अपने बिस्तर के पास पिताजी को मोमबत्ती हाथ में लिए देखकर वो कांपने लगती है। कौन? केजिया। जब वो सपने से बाहर आती है और चिल्लाने लगती है कि दादी माँ दादी माँ, डर की वजह से वो चिल्लाने लगती है, तब वो देखती है कि अपने बिस्तर के पास पिताजी को, अपने पापा को जो देखती है कि मोमबत्ती के साथ वो मोमबत्ती के, मोमबत्ती को हाथ में लिए हुए देखकर वो और भी ज़्यादा कांपने लगती है। और उसके पिताजी बोलते हैं कि what's the matter he said, क्या मैटर है, क्या बात है, उसने कहा, क्या बात है, उन्होंने कहा। Oh a butcher a knife I want granny, एक कसाई एक चाकू, यानी कि अब क्या कहती है कि उसके जब पापा जी पूछते हैं कि what's the matter tell me, क्या बात है, तो मुझे बताओ क्या हुआ, तो वो बोलती है कि ये बोलती है कि एक कसाई और एक चाकू, बस यही बात बोल के कहते हैं कि मुझे दादी माँ चाहिए, मैं दादी माँ चाहिए मुझे, I want my grandmother, मुझे अपनी दादी माँ चाहिए। He blew out the candle, bent down and caught up the child in his arms, carrying her along the passage to the big bedroom. A newspaper was on the bed. He put away the paper, then carefully tucked up the child. उसने मोमबत्ती बुझाई। किसने? केजिया के पिताजी ने मोमबत्ती को बुझाई, नीचे झुका और बच्ची को अपनी बाहों में ले लिया और बड़े शयन कक्ष की ओर, यानी कि अपने रूप, अपने बेड की ओर वो चल पड़े और अपने हाथ में, और केजिया को अपने हाथ, अब आप, आप, अपने अपने हाथ से, अपने छाती से लगा कर के वो लेकर के चले गए। बिस्तर पर एक, एक अखबार पड़ी थी, न्यूज़पेपर पड़ी, पड़ी थी। उसने अध्ययन लैंप के पास निकट अधजली सिगरेट भी पड़ी थी, तो उसने, तो उस, उन्होंने अखबार को फेंक दिया और सिगरेट को चू, चू, चूल्हे के पास फेंक दिया। He put away the paper then carefully took up the child, और उन्होंने न्यूज़पेपर को फेंक दिया और बच्चे को ध्यान से और ध्यानपूर्वक अपने पास बैठा लिए, अपने पास सुला लिए। He lay down beside her. तब सावधानी, सावधानी पूर्वक उसने लड़की को अपने केजिया को लेटा देते हैं। Half asleep still, still with the butcher's smiles all about her it seemed. She crept close to him, snuggled, snuggled her head under his arm, held tightly to his shirt. तब वो निकट सो जाती है। केजिया क्या करती है कि तुम उनके पास सो जाती है। वो अभी आधी नींद में ही थी, केजिया आधी नींद में ही थी। कसाई की हंसी ने केजिया को अब भी स्तब्ध कर दिया था, यानी कि अभी भी वो डरा रहा था, अभी वो आधी नींद में थी और सपने को देख रही थी। वो पापा के पास आई, सटकर अपने सर को पापा की बाहों में जकड़ा और उसकी कमीज को मजबूती से वो केजिया क्या करती है कि पकड़ लेती है। Then the dark didn't matter, she lay still. अब अंधेरे का कुछ भी अर्थ नहीं था क्योंकि वो शांत लेट गई। Here rub your feet against my legs and gets them warm said father. पिताजी कहते हैं कि अपने पैर, पैरों को मेरी टांगों से रगड़ो और इन्हें गर्म कर लो।
लास्ट है, उसके बाद क्या होता है कि tired out he slept before the little girl. थके थके होने के कारण वो छोटी लड़की लड़की के पास सो जाते हैं। कौन? उनके पिताजी। और वो क्यों टायर्ड हो जाते हैं, थक जाते हैं? क्योंकि केजिया की मम्मी, मम्मी की तबीयत ख़राब हो जाता है तो उसको लेकर के अस्पताल में जाते हैं, तो वहाँ से आते हैं तो पूरी तरह से वो थके रहते हैं। तो थके होने के कारण वो छोटी लड़की केजिया के पास ही वो सो जाते हैं। A funny feeling came over her, उसे मुस्कान भरी भावना आ जाती है। किसको? केजिया को। Poor father, not so big after all and with no one to look after him. आखिरकार प्रिय पिताजी इतने बड़े नहीं हैं और इतने देखभाल करने वाले भी तो नहीं हैं। He was harder than grand grandmother, वो दादी माँ से भी सख्त हैं। बट लेकिन it was a nice hardness, लेकिन यह सख्ती अच्छी लगती है, ये जो हार्डनेस जो है, सख्ती जो है वो, वो बहुत ही अच्छी लगती थी। And every day he had to work and was too tired to be a Mister Macon MacDonald. She had torn up all his beautiful writing. She, she stared suddenly and sighed. यानी कि वो क्या कहती है, क्यों ना हो सके उस, उसके सभी, यानी कि वो क्या कहती है कि लेकिन वो शक्ति बहुत ही अच्छी रहती है और श्रीमान मैकडोनल्ड जो रहते हैं वो उनके जैसा कीजिए कि पिताजी बनने के लिए अधिक परिश्रम करते हैं, लेकिन वो थक जाते हैं, वो बन नहीं पाते हैं क्योंकि वो शुरू से ही हार्डनेस रहते हैं, यानी कि सख्त रहते हैं, सख्त रहते हैं। और क्यों ना हो क्यों ना हो क्यों ना हो उसने उसके सभी सुंदर लेखों को भी तोड़ फाड़ डाला था, यानी कि उसके पिताजी उसके सभी सुंदर चीज़ों को तोड़ फाड़ डाले थे। और वो उत्तेजित हो हुई और दीर्घ सांस लेकर, पुनः सांस लेकर, फिर से वो सांस लेकर अचानक आह भरने लगी। What the matter asked her father, another dream. और पिताजी उससे बोलते हैं क्या बात है, क्या तुमको फिर कोई दूसरा सपना आया? और तब वो little Girl कहती है कि said the little girl, ओ छोटी लड़की ने कहा कि my head's on your heart, मेरा सिर आपके दिल पर है। I can hear it going, मैं इसे धड़कते हुए सुन सकती हूँ। What a big heart you have got, आपने कितना विशाल हृदय पाया है फादर डियर, यानी कि प्रिय पिताजी। तो ये जो कहानी जो था ये यहाँ पे ख़त्म होता है। तो ये कहानी एक छोटी सी बच्ची और उसके पिताजी के बीच में रहती है, और जो वो अपने पिताजी से बहुत ही डरती है और बाद में वो अपने पिताजी से प्यार भी करने लगती है और उनको वो रिस्पेक्ट भी करने लगती है। पहले तो अवॉइड करती थी लेकिन अब उनकी, अब उनको रेस्पेक्ट करने लगती है। सो I hope you guys ये स्टोरी यहाँ पे कंप्लीट होता है। और कोई भी आपको इश्यूज हो, क्यूरीज हो, कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी हो Cbse बोर्ड से रिलेटेड, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा संपर्क नंबर, नंबर है eight seven five seven four eight two nine one three.